चीज समझे जैसे pen है मान ले जाए तो इस pen की कीमत क्या है हमें नहीं पता लेकिन इस pen को आपने market में 100 रुपए पर खरीदा है तो आपको profit कब होगा जब 100 रुपए से ज्यादा भी बेचोगे तभी ना profit होगा 100 रुपए से कम में बेचोगे तो क्या होगा लोस हो जाएगा यह तो समझ में आती ही बाद शॉट करना किसे कहते हैं आपके पास की pen नहीं है लेकिन आपको पता है कि market में यह pen available है आपके पास customer आया उसने पुछा भाईया pen है अपने कहां है कितनी चाहिए 100 pen चाहिए या एक pen चाहिए अपने कहा कितना दोगे उसने पु आपका शांत घर पहुंच जाएगी अब आपने उसे 100 रुपे ले लिया pen कितने बेज दी उसको 100 रुपे बेज दी लेकिन सामदों तो भाईया घर पहुंचा नहीं है ना पैन उसके कैसे पहुंचाओगे आपके पास तो पैन थी नहीं तो आप जाओगे अपने मार्केट आपने मार्केट में गए दुकान पर खरीदने तो वहां को देने कितने पढ़े 100 रुपे में से निकाल के गिनके 90 रुपर जेने पढ़े तो जेम में वापस कितने जले जाए दस रुपे गाए ना वह आपको प्रॉफिट हो गया इसे कहते हैं शॉट करना लेकिन मान लो आपने सुबह सुबह 9 बजे कितने में बेची 100 रुपे में बेद दी पेट साम तक पेट की साल्टेज हो गई मार्केट में आप गये दुपहर में दुकान पर बहिया वो अली पेट कहा है रहे भाई वो तो आ नहीं दी है तो आपने पहले बेज दिया है 100 रुपे में आपके जेम में कितने आये थे 100 रुपे आयते अब शाम को जब उसके घर डेलेवरी करनी है समान की करनी पड़ेगी यहां मना नहीं होता जान लीजिए यह समझ लीजिए पीछे नहीं अट सकते साओधा हो गया तो हो गया फिर अब आप दुगान पर जाओगे आप क्या कहोगे कि ठीक एलाओ दो 110 में द हो गया है तो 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 सोचेगा अच्छा ही हो मेरा ही फाइदा हो गया मुझे 100 रुपे में चीज मिल गई आपका 10 रुपे का नुकसान हो गया इसे कहते हैं नुकसान यहां शॉट करने पर आपको लग रहा है कि आज यह 2741 से गिर के 2700 आ जाएगा यह रात में आपने कोई न्यूज पढ़ी यह सब काम न्यूज के बेसस पर चलता है जनली कि रिलाइंस को एक नुकसान हो गया है यह रिलाइंस की डील हाथ से चली गई है आपको लग रहा है कल मार्केट खुलेगा रिलाइंस गिरेगा लग रहा है आपने क्या किया आपके पास ना शेर थी आपक वर शेयर नहीं थे फिर भी आपने उसको बेच दिया कैसे बेच दिया आप जाएंगे सेल पे जैसे हम बाई पे गया है आप सेल पे जाएंगे सेल पे इतने quantity ट्रेड करनी है अब quantity लिखेंगे यहाँ पे और वो automated आपका leverage ले लेगा और उतने पैसे अगर आपके अगाउंट में होंगे तो वो सेल कर देगा अब अगर ये शेयर 27.41 से गिर के 27.00 पे आ गया उसी दिन तो आपके बन गए कितने 40 रुपे क्यों क्योंकि आपने 9.15 पे इसको 27.41 पे बेचा और इसको आपने खरीद लिया कितने पे 39.00 पे मान लेते हैं या आपने इसको 3.00 बजे खरीद लिया वापस से तो अगर